दोस्तों, Navratri के अंतिम दिन यानी कि नौवें दिन को माता रानी के अंतिम स्वरूप यानी कि माँ सिद्धिदात्री के रूप में पूजन किया जाता है। माँ सिद्धिदात्री कमल के फूल पर विराजमान है और इनकी चार भुजाएं होती हैं। माँ सिद्धिदात्री की सवारी सिंह होती है। देवी ने सिद्धिदात्री का यह रूप भक्तों पर अपनी अनुकंपा बरसाने के लिए धारण किया था। देवता, ऋषि मुनि, असुर, नाग, मनुष्य सभी माँ के भक्त हैं। माँ की पूजा करने के लिए सबसे पहले माँ सिद्धिदात्री के समक्ष दीपक जलाएं और लाल रंग के नौ फूल अर्पित करें। कमल का फूल हो तो बेहद ही उत्तम रहता है। इन फूलों को लाल रंग के वस्त्र में लपेट कर रखना चाहिए। इसके बाद माता रानी को नौ तरह के खाद्य पदार्थ अवश्य चढ़ाएं। इसके आसपास के लोगों को प्रसाद के रूप में वितरित करें, साथ ही गरीबों को भोजन कराएं। इसके बाद आप स्वयं भोजन कर सकते हैं। माता रानी को विभिन्न प्रकार के अनाजों से लगाए जाने वाला भोग अत्यंत प्रसन्न होता है। इसके साथ ही माता रानी को हलवा व पूरी का भोग अत्यंत प्रसन्न होता है। माता रानी की पूरे मन से, सच्चे मन से पूजा अर्चना करने वाले भक्त को हर प्रकार की सिद्धि प्रदान होती है और हर प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। इसीलिए दोस्तों, Navratri समाप्त होने से पहले हम आपको एक उपाय बताएंगे, एक ऐसी क्रिया बताएंगे जैसे अगर आप कर लेते हैं तो माता रानी अत्यंत प्रसन्न हो जाती हैं और अपने भक्तों को मनवांछित फल प्रदान करती हैं। अपनी हर प्रकार की मनोकामनाओं को माता रानी के आशीर्वाद से पूर्ण कराने के लिए आप एक बार इस उपाय को अवश्य करें। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। आइए जानते हैं कि क्या करना है आपको इस उपाय के लिए। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, अपने जीवन में धन दौलत पाने की इच्छा रखने वाला व्यक्ति, हर कोई व्यक्ति हर प्रकार के ऐसे टोने टोटके व उपाय करता है जिससे कि वह हमेशा के लिए धनवान बन जाए। इसीलिए आज हम आपको इस वीडियो में हल्दी और चावल का एक ऐसा टोटका बताएंगे जिससे आप अपने जीवन को हमेशा ही संवार लेंगे। दोस्तों, वैसे भी हल्दी का सीधा संबंध देवगुरु बृहस्पति से बताया गया है और जो भी व्यक्ति अपने जीवन में धन दौलत चाहता है वह देवगुरु बृहस्पति को प्रसन्न करना अवश्य ही चाहता है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति का सीधा संबंध आपके जीवन में आर्थिक रूप से आपको मजबूत करने के लिए होता है। दोस्तों, हमने अपने इस चैनल पर हल्दी के अनेकों टोटके डाले हैं, अनेकों टोटके लोगों को बताए हैं, जिनसे बहुत से लोगों ने उसका फायदा भी लिया है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको एक खास उपाय बताएंगे। इस टोटके को करने के बाद आप अपने जीवन में बहुत ही जल्दी धनवान बन जाएंगे। बस आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें और कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली, जय माता दी, जय मां लक्ष्मी एक बार अवश्य लिख दें। दोस्तों, आपको कुछ भी अपने जीवन में करने के लिए थोड़ा बहुत परिश्रम तो करना ही पड़ता है। और जो व्यक्ति कमेंट बॉक्स में भगवान का नाम भी ना लिख सके, वह व्यक्ति किस प्रकार से अपने जीवन को संवारेगा, ये तो अब आप ही जाने या फिर ऊपर वाला भगवान ही जाने। इसीलिए दोस्तों, जितना हो सके भगवान को याद करें और कमेंट बॉक्स में अपने पसंद के किसी भी भगवान का नाम ज़्यादा से ज़्यादा लिखें और वीडियो को शेयर करें। क्योंकि दोस्तों, ग्रंथों में बताया गया है कि जब भी कोई व्यक्ति किसी जरूरतमंद की कोई मदद करता है तो उसके ऊपर भगवान की कृपा बहुत ही जल्दी बरसने लगती है। वहीं अगर आप इस वीडियो को या किसी भी वीडियो को जिससे किसी व्यक्ति का शायद भला हो सके, अगर आप उस तक पहुँचाने में मदद करते हैं तो उस व्यक्ति को मुफ़्त में ही उसके जीवन को संवारने की शिक्षा प्राप्त होती है और आपको पुण्य की प्राप्ति होती है। साथ ही भगवान का नाम लिखने या फिर उनका नाम जपने से आपके जीवन में जो भी आप उपाय करते हैं, उनका प्रभाव बहुत ही शीघ्र होने लगता है। तो बिना किसी देरी के आप वीडियो को पूरा देखें, कमेंट बॉक्स में अपने पसंद के भगवान या जय बजरंग बली अवश्य लिखें, साथ ही वीडियो को शेयर करें। साथ ही साथ हमें सुझाव भी दें कि आप किस प्रकार की वीडियो देखना पसंद करते हैं, किस प्रकार के उपाय या किस एक टॉपिक पर आप उपाय करना पसंद करेंगे, ताकि हम आपके लिए वही उपाय बताएँ और आप अपने जीवन की सभी समस्याओं का अंत कर सकें। तो अब हम बात करते हैं आज के इस टॉपिक की, हल्दी के टोटके। दोस्तों, हल्दी के टोटके करने से आपको अपने जीवन में मान सम्मान, धन और संतान का सुख प्राप्त होता है। दोस्तों, हर कोई व्यक्ति जीवन में धन प्राप्ति के लिए देवगुरु बृहस्पति, भगवान विष्णु के लिए उपाय और टोटके करता है, लेकिन इन उपायों को करने से पहले आपको एक छोटा सा कार्य और करना है, वो हम आपको बताते हैं। आप एक तांबे का लोटा लें, उसमें आप स्वच्छ जल भर लें और उसके अंदर थोड़ा सा गंगा जल भी अवश्य मिला लें। अगर आपके पास गंगा जल नहीं है तो कोई बात नहीं, आप बाज़ार से ला सकते हैं और ना ही लाना चाहें तो भी कोई बात नहीं, स्वच्छ जल उसमें आप भर करके एक दिन पहले ही आप रख लें। जिस दिन भी आप ये उपाय करने वाले हैं उससे एक दिन पहले ही रख लें और अगले दिन सुबह उठते ही बासे मुँह अपने घर का मुख्य दरवाज़ा खोलने के बाद घर की चौखट पे और घर के बाहर की ओर थोड़ा सा उस पानी का छिड़काव कर दे और इस प्रकार से आप अपने दिन की शुरुआत करें। और जिस दिन भी आप लक्ष्मी माता को या फिर भगवान विष्णु को अपने घर बुलाने के लिए उपाय कर रहे हैं, उस दिन आप पोचा नहीं लगाएँगे। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। अगर आप चाहें तो आप इस उपाय को वीरवार या शुक्रवार के दिन कर सकते हैं। वैसे तो किसी भी दिन किए जाने वाला ये उपाय है, क्योंकि माता रानी को और भगवान विष्णु को या फिर धन को अपने घर लाने के लिए किसी भी तिथ, त्योहार या मुहूर्त की आवश्यकता नहीं होती है। हर दिन एक समान है भगवान के लिए भी और हमारे लिए भी, क्योंकि हम अपने घर में माता को और धन वैभव को लाना चाहते हैं।
लेकिन फिर भी अगर आप चाहें तो आप इसे शुक्रवार या वीरवार के दिन करें। खास तौर पर जिस दिन भी आप ये उपाय करेंगे, उस दिन आप अपने घर में पोछा नहीं लगाएँगे और घर के मुख्य दरवाजे पर छिड़काव करने के साथ ही इस उपाय को और अपने उस दिन को शुरू करेंगे। दोस्तों, जो घर पवित्र और शुद्ध होता है, उस घर में ही माता रानी का और धन का आगमन होता है। माँ लक्ष्मी आपके घर में तभी आती हैं जब आपका घर पवित्र हो। अपने घर को पवित्र करने के लिए आपको क्या करना चाहिए? अपने घर में आप पोछा तो लगाएँगे नहीं तो आप अपने घर में झाड़ू लगाने के बाद थोड़े से जल में, पानी में आप उसके अंदर थोड़ी सी हल्दी, यानी कि एक या दो चुटकी हल्दी डाल करके उसे पवित्र कर लें और अपने घर में छिड़काव कर दें। इससे आपका घर पूर्णतः पवित्र हो जाता है। क्योंकि दोस्तों, हर प्रकार के पूजा पाठ और शुभ कार्य में इस्तेमाल होने वाली हल्दी इतनी पवित्र होती है कि आपके घर में इसके छिड़काव होने से आपके घर में पवित्रता का आगमन होता है और माता लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश करती है। आप ध्यान रखें कि यह छिड़काव आप केवल अपने घर के फर्श पर ही करेंगे, किसी भी बिस्तर, कपड़े आदि या फिर पूरे घर में नहीं करना है, केवल फर्श पर ही करना है। जीवन में हर प्रकार के कष्ट और कठिनाइयों से लड़ने के लिए भगवान सूर्य देव का आशीर्वाद बहुत ज़रूरी है। इसलिए आप इतना सब करने के बाद स्नान आदि कर लें और सूर्यदेव को जल अर्पित अवश्य करें। सूर्यदेव को जल अर्पित करने वाले जल में, उस लोटे में थोड़ी सी हल्दी अवश्य मिला लें। ऐसा करने से देवगुरु बृहस्पति, माता लक्ष्मी और सूर्यदेव का आशीर्वाद प्राप्त होता है। जीवन की सभी कठिनाइयाँ आपके लिए बिल्कुल ना के बराबर हो जाती हैं और भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी अत्यंत प्रसन्न भी होते हैं और देवगुरु बृहस्पति का आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है। और इस उपाय को करने के बाद से ही मान सम्मान में आपकी इतनी बढ़ोतरी होती है कि चारों दिशाओं से आपकी जय जयकार होने लगती है। दोस्तों, जब भी कभी आप अपने घर में पूजा करते हैं तो केवल भगवान विष्णु की या फिर माता लक्ष्मी की अकेले पूजा कभी भी ना करें। दोनों की पूजा हमेशा ही साथ में करें। इससे आपको विभिन्न प्रकार के आशीर्वाद तो मिलेंगे ही, साथ ही आपकी पूजा भी पूर्णतः सफल मानी जाएगी। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बहुत ही खास जानकारी देने वाले हैं। आज की वीडियो ये बहुत ही खास है, इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक अवश्य देखें और कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली, जय माता दी, जय माँ लक्ष्मी या फिर जो भी आपके पसंद के भगवान हो, जो जिनको आप मानते हो, एक बार उनका नाम अवश्य लिखें और वीडियो को शेयर करें और वीडियो को पूरा अंत तक देखना ना भूलें। दोस्तों, जीवन में हर कोई चाहता है कि खूब पैसा आए, खूब मस्ती से लाइफ गुजरे, लेकिन कुछ हमारी गलती होती है जिसकी वजह से आप अपने जीवन में खूब सारा धन तो क्या कंगाली भरा जीवन व्यतीत करने लगते हैं। तो अब आपको बताते हैं कि आपको इसके लिए क्या करना चाहिए। दोस्तों, इसके लिए आपको अपने घर के अंदर की ओर से दाहिने हाथ यानी सीधे हाथ की तरफ आपको किसी भी एक तांबे या पीतल के लोटे में साफ स्वच्छ पानी भर करके रख लेना है और आपको यह प्रतिदिन करना है। रात्रि को सोने से पहले वहां पर एक पानी रख दे, एक पात्र में या फिर लोटे में भर करके रख दे और हर दिन इसे बदलते रहें। पुराने वाले पानी को आप किसी भी पौधे में डाल दें या फिर आप अगले दिन सुबह उठते ही उस पानी को किसी पौधे में डाल दें और रात्रि को फिर से नया साफ़ पानी पात्र में भर करके रख दें। दोस्तों, ये आपके लिए, आपके परिवार के लिए और आपके घर के जो धन है, धन दौलत है, उसके लिए एक सुरक्षा कवच का काम करेगा। आपके घर से कभी भी धन जाने नहीं देगा। अपितु हर प्रकार की नेगेटिव एनर्जी को हटा करके आपके घर में नया धन आने के मार्ग भी खोलेगा। दोस्तों, अगर आपके घर में पैसा नहीं टिकता तो आप क्या करें कि आप किसी भी छोटे से डब्बी में या फिर किसी भी पात्र में थोड़ी सी हल्दी भर करके अपने घर में जहां पूजा करते हैं वहां पर आप रख लीजिए और सुबह सुबह स्नान आदि करने के बाद, सूर्यदेव को जल चढ़ा देने के बाद आप अपने घर में जब पूजा करेंगे तो आप अपने अनामिका उंगली से श्री हरि विष्णु को तिलक लगाएं और जो हल्दी आपके उंगली पर बाकी बच गई है उसे आप अपने माथे पर तिलक लगाएं और थोड़े से चावल अपने माथे पर और भगवान विष्णु की तस्वीर पर भी अवश्य चढ़ाएं। ऐसा करने से आप अपने जीवन में धनवान होंगे, मालामाल होंगे, संतानवान होंगे, समृद्धिवान होंगे, हर प्रकार के सुख वैभव आपके चरणों में होंगे। तो दोस्तों, इससे बड़ा आपको और ज़िंदगी में क्या चाहिए? हर प्रकार के सुख सुविधा और भौतिक ज़िंदगी से आप परिपूर्ण ज़िंदगी जिएँगे। इसके अलावा दोस्तों, आप अगर जल्दी से रिज़ल्ट चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी आपकी सभी मनोकामनाएँ पूरी हो जाए तो आप क्या करें, आप दो तुलसी के पत्ते तोड़कर लाएँ और उसके ऊपर हल्दी का टीका लगा करके आप भगवान विष्णु के चरणों में और दूसरा पत्ता माता लक्ष्मी के चरणों में रख दें। यह कार्य आप प्रतिदिन पूजा के समय सुबह सुबह अवश्य करें। आप देखेंगे कि आपका जो भी मनोकामना है बहुत ही शीघ्र, अन्य उपाय करने के मुकाबले बहुत ही शीघ्र आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी, चाहे वो कुछ भी मनोकामना हो। खासकर से धन दौलत से जुड़ी हुई मनोकामना है तो वो बहुत ही शीघ्र पूर्ण हो जाती है दोस्तों। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जय बजरंगबली, जय माता दी, जय मां लक्ष्मी।